चलिए आइए चालू करते हैं हम लोग आज का class. Good morning all of you. कल हम लोग जहां पर खत्म किए थे, आज हम लोग को मेनली बेजियन के सम्स करने हैं, ठीक है। तो बेजियन में लास्ट जो हमारा अप्रैल का जो पेपर है उसमें अगर आप देखेंगे सबसे पहले जो आपका क्वेश्चन आता है वो आता है क्वेश्चन नंबर फाइव। किसी को कोई भी प्रॉब्लम होगा छोटा सा भी तो वो लोग प्लीज मेरे को चैट बॉक्स पे बता देना, ठीक है। तो आइए हम लोग चालू करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव से आज का क्लास, ठीक है। कल मैंने आपको बोला था एक बार आप लोग सब प्रैक्टिस करके आइएगा। लेट एक्स बार मैंने the sample be independent observations from a distribution of a random variable x that has a parameter u. Let f u be the posterior distribution of u given x and gx be an estimator of u. State two properties that loss function should satisfy. ठीक है, तो लॉस फंक्शन के क्या-क्या प्रॉपर्टीज होने चाहिए? लॉस फंक्शन के क्या-क्या प्रॉपर्टीज होने चाहिए? लॉस फंक्शन के लिए loss function should equal zero when the estimation is exactly correct. माने g अगर u के बराबर है तो क्या होगा? लॉस फंक्शन, लॉस फंक्शन का वैल्यू मेरा होना चाहिए जीरो एंड पॉजिटिव होना चाहिए, एंड पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक है। एंड और एक चीज जो लिखा है, and not decrease, not decrease as g gets, as g gets further, as g gets further away from u. इसका मतलब समझना, इसका मतलब समझना कि इसमें लोग क्या बोल रहे हैं। बोलता है पॉजिटिव होगा and not decrease. Not decrease का मतलब क्या होता है? बढ़ेगा। Not decrease मतलब बढ़ेगा, ठीक है। As g gets farther away from u. यहां पर हम लोग का u क्या है? U एक पैरामीटर है, u एक पैरामीटर है, x हम लोग का वेरिएबल है, ठीक है। ये बहुत सिंपल था। उसके बाद में हम लोग को एल जी यू दे दिया है, लॉस फंक्शन हम लोग को दे दिया है, ठीक है भैया। तो हम लोग को एल जी यू दे दिया है जो लॉस फंक्शन है। तो ये लॉस फंक्शन हम लोग का क्या है? जी माइनस you है एंड थ्री you minus जी है, ठीक है। तो u less than equal to g and u greater than g. ये बनाया इसीलिए है कि इसको सेटिस्फाई कर सके। सेटिस्फाई क्या-क्या करना है? जब इक्वल होगा तो लॉस फंक्शन का वैल्यू जीरो होगा एंड पॉजिटिव रहेगा and not decrease as g gets farther away from u, ठीक है ना। G gets farther away from u.
ठीक है, अब ये जो फंक्शन है हम लोग को बोलता है verify that this loss function satisfies the properties in part one. तो प्रॉपर्टीज सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं कर रहा है ये हम लोग को चेक करना है। तो प्रॉपर्टीज सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं कर रहा है उसके लिए सबसे पहले जो हम लोग चेक करेंगे वो है जब जी यू के बराबर है। तो जब जी यू के बराबर है तो एल जी यू का वैल्यू जो हो जाएगा वो जीरो हो जाएगा। कैसे जीरो हो जाएगा? You minus you. कैसे जीरो हो जाएगा? U minus U, U minus U, ठीक है। जब जी यू से बड़ा है, जब जी यू से बड़ा है तो हम लोग का जो एल जी यू हो जाएगा, जब जी यू से बड़ा है तब हम लोग का एल जी जो, जब जी यू से बड़ा है मतलब ये वाला केस, तो जी माइनस you, तो जी माइनस you तो ये क्या है, पॉजिटिव है क्योंकि जी यू से बड़ा है। जब जी यू से छोटा है, जब जी यू से छोटा है तो ये हो जाएगा थ्री you minus जी, तो ये भी क्या है, पॉजिटिव है। उसके बाद में जब जी यू से बड़ा है तो ये हो जाएगा g minus u which increases as g increases, ठीक है ना। एंड जब जी यू से छोटा है तो ये हो जाएगा three u minus g, three u minus g, ठीक है, which increases as g decreases. अब देखो जी, जी या तो तुम्हारा अगर मान लो यहां पर कहीं पर यू है, अगर ये यू है, जी या तो इस तरफ जाएगा या तो जी, या तो जी इस तरफ जाएगा, दोनों ही तरफ अगर जी जाएगा तो मतलब यू से दूर जा रहा है। तो अगर यू से दूर जा रहा है इसका मतलब क्या है, यू से दूर जाएगा तो इसका वैल्यू बढ़ेगा, अगर यू से दूर जाएगा तो इसका वैल्यू बढ़ना चाहिए। तो जी या तो बढ़ेगा या फिर जी घटेगा, ठीक है ना। जी बढ़े चाहे जी घटे, दोनों ही केसेस में वो यू से दूर जा रहा है। अगर वो यू से दूर जा रहा है मतलब इसका वैल्यू बढ़ना चाहिए, यही वो लोग बोला है, ठीक है ना, यही चीज वो लोग बोला है। ये बातें समझ में आती है हाँ कि ना? बातें समझ में आती है हाँ कि ना? बताओ जल्दी जल्दी बताओ, बातें समझ में आती है हाँ कि ना? जल्दी जल्दी से चैट बॉक्स में लिखिए, जल्दी जल्दी से चैट बॉक्स में लिखो, नहीं तो मैं क्लास में चला जाऊंगा। जल्दी जल्दी बताओ। इसके बाद बोल रहा है, इसके बाद बोल रहा है identify, identify which one of the following option, question number five कर रहे हैं, सीधा मैं बैठ, इधर बैठ। Identify which one of the following options gives the correct expression for the expected posterior loss. तो एक्सपेक्टेड पोस्टीरियर लॉस अब हम लोग को देखना पड़ेगा, एक्सपेक्टेड पोस्टीरियर लॉस अब हम लोग को निकालना पड़ेगा। ये बातें मैंने आपको क्लास में बताई है, बट देखिए एक्सपेक्टेड पोस्टीरियर लॉस के लिए, एक्सपेक्टेड पोस्टीरियर लॉस के लिए हम लोग को करना पड़ेगा माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी, ठीक है, एल जी यू, ठीक है, F U given X bar D U, ठीक है। तो इसको ब्रेक करना पड़ेगा माइनस इन्फिनिटी से, इसको हम लोग ब्रेक कैसे करेंगे, माइनस इन्फिनिटी से जी में, तो यहां पर तो आ जाएगा जी माइनस यू, ठीक है, F U given X bar D U, plus में आ जाएगा थ्री जी से infinity U minus G F of U D U. ये ऐसे हम लोग ब्रेक करते हैं, राइट। इसी तरीके से हम लोग इसको ब्रेक करते हैं। तो कौन सा ऑप्शन आ रहा है, कौन सा ऑप्शन आ रहा है, देखो डी आ रहा है, ऑप्शन डी आ रहा है, देख लो ऑप्शन डी आ रहा है। फिर हम लोग को बोलता है identify which one of the following option gives the correct quantile for the Bayesian estimator B of U under this loss function, ठीक है ना। हम लोग को बोलता है correct quantile, correct quantile, correct quantile for the Bayesian estimator B, ठीक है, ऑफ यू। तो करेक्ट क्वांटाइल वाला मांग रहा है और अपने को एक नोट दिया है। नोट में अपने को क्या बोला है, D D x of integration x से infinity h x y d y is integration x से infinity del del x h x y d y, ठीक है। और एक चीज जो है d d x of minus infinity से x h of x y d y is integration minus infinity से x del del x h x y d y. माने अंदर जाएगा तो पार्शियली डिफरेंशिएट करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, अंदर जाएगा तो पार्शियली डिफरेंशिएट करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू एक्स।
ठीक है, अब हम लोग क्या कर रहे हैं, DDG of expected posterior loss निकालेंगे। इस जो दिया हुआ है हम लोग करेंगे DDG of EPL। DDG of EPL जब हम लोग करेंगे, DDG of EPL जब हम लोग करेंगे तो हम लोग का आएगा माइनस इन्फिनिटी से G F of U D U minus three G से इन्फिनिटी एफ ऑफ, ठीक है। तो ये जो है इसका मतलब क्या है, जी से कम, जी से कम probability u is less than g, right, minus three probability u is greater than g, ठीक है। सो ये जो है this is what. अब जैसे मान लो अगर मैं इसको लिखूंगा तो ये तो as it is minus three one minus probability u is less than g, है ना। So one plus three, so four into probability u is less than g minus three. Equating, अब हम लोग इसको इक्वेट करेंगे जीरो से। क्यों? क्योंकि हम लोग मान के चल रहे हैं, हम लोग मान के चल रहे हैं, अब हम लोग इसको इक्वेट कर रहे हैं जीरो से क्योंकि हम लोग मान के चल रहे हैं that B is equal to G, B is equal to G, ठीक है, B is equal to G, माने तुम्हारा एस्टिमेटर और जो इसको एस्टिमेट करे वो दोनों अगर इक्वल होगा तो तुम्हारा जीरो मान के चल रहे हैं, ठीक है। तो u less than g, मैंने अगर b, अगर मैंने g के जगह में b लिख दिया तो मेरा यहां से क्या आएगा, ध्यान देना, मेरा यहां से आएगा four into probability u is less than b, right, is three, so probability u is less than b which is zero point seven five, ठीक है। बोलो क्वेश्चन समझ में आया ला? हाँ कि ना? मैंने इसमें क्या किया है, b is equal to g, ये मैंने यूज किया है, आगे बढ़े, यस और नो जल्दी जल्दी बताइए, बोलिए। ऑनलाइन में जो लोग भी हैं फटाफट से बताइए। ठीक है, आओ क्वेश्चन नंबर 6 देखो। A lecturer wants to investigate the proportion P of students in a large class that are in favor of online lectures. The lecturer conducts two small surveys where students can vote in favor or against online lectures and the results are as follows. Survey 1, survey 2, sample size 10, 20, in favor 4, in favor 9. The two samples are assumed to be independent. The lecturer does not initially have any prior information about the proportion P and assumes a suitable uniform distribution as the prior distribution in order to estimate P. State the parameters of a suitable prior distribution for P, justifying your answer. Determine the Bayesian estimate of P under quadratic loss function. ठीक है, तो suitable prior is uniform 0,1 ये assume करके चल रहे हैं। ठीक है, क्यों ऐसा? As it assigns equal probability to intervals of same length within 0, 1। ठीक है, अगर हम लोग का u 0, 1 prior है तो हम लोग का जो प्रायर का जो डेंसिटी आ जाएगा, फॉर एग्जांपल उसको हम लोग अगर पाई पी मानते हैं, वो हम लोग का आ जाएगा 1। ठीक है, और ये वाला जो हम लोग को डेटा दिया हुआ है ये बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन टाइप का डेटा दिया हुआ है। ठीक है, तो डेटा जो है हम लोग का, this basically comes from बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। सो हम लोग का एल पी का जो लाइक्लीहुड है p to the power 4 1 minus p to the power 6 क्यों होगा, because 6 ठो ना है, into p to the power 9 1 minus p to the power 11 क्यों होगा, because 11 ना है। So this is p to the power 13 1 minus p to the power 17। तो जो हम लोग का पोस्टेरियर आएगा, पोस्टेरियर का जो हम लोग का डेंसिटी आ जाएगा, so that is 5 prior into likelihood, which is same p to the power 13 1 minus p to the power 17। And इससे हम लोग को समझ में आता है कि ये बीटा डिस्ट्रीब्यूशन है 14,18, और क्वाड्रेटिक लॉस में क्या होता है, मीन होता है, ठीक है। तो बीटा 14,18 है, सो क्वाड्रेटिक लॉस में क्या हो जाएगा, mean of the distribution. So expectation of, so this is what, 14 by 14 plus 18। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे आपका आएगा 0.4375। फिर इसके बाद में बोलता है the lecturer later decides instead to use a beta distribution as the prior with parameters alpha and beta where a is 2b. Determine the new Bayesian estimate of p under quadratic loss function in terms of parameter b. ठीक है, तो प्रायर हम लोग का चेंज हो गया है, तो प्रायर जो हम लोग का चेंज हो गया है, सो बीटा 2p comma p अगर हम लोग का प्रायर डिस्ट्रीब्यूशन है तो हम लोग का जो 5p है वो क्या हो जाएगा, p to the power 2b minus 1 1 minus p to the power b minus 1। Likelihood तो सेम रहेगा, पोस्टेरियर जो आ जाएगा हम लोग का, पोस्टेरियर जो आ जाएगा ये क्या आ जाएगा, Pi P L P. So this is what? P to the power 2b minus 1, 1 minus p to the power b minus 1 into p to the power 13, 1 minus p to the power 17. So this is what? P to the power 2b plus 12, 1 minus p to the power b plus 16. ये कुछ भी नहीं है, ये है हम लोग का दोबारा से beta distribution 2b plus 13 comma b plus 17। माने आप a हम लोग को जो दिया है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में दिया है a को आप रिप्लेस कर दो 2b, तो बीटा जो हम लोग का प्रायर है 2b comma b, ठीक है। दोबारा से क्वाड्रेटिक लॉस हम लोग लगाएंगे, दोबारा से हम लोग क्वाड्रेटिक लॉस लगाएंगे। So expectation of P 2b plus 13 by 3b plus 30। इसके बाद में जो हम लोग को बोल रहा है, the lecturer is interested in obtaining a posterior estimate involving low uncertainty, ठीक है। Determine whether the estimate in part 2 और part 3 produces a posterior estimate with lower uncertainty in the case where b is 1. Lower uncertainty आएगा क्या, चेक करने बोल रहा है। Determine whether the estimate in part 2 or part 3 produces a posterior estimate with lower uncertainty in the case where b is 1. ठीक है, अब तुम मान के चलो b 1 है, तो अगर b 1 है तो प्रायर मेरा क्या हो जाएगा, प्रायर हो जाएगा मेरा बीटा टू कॉमा वन, ठीक है। इसका जो वेरिएंस आ जाएगा, वेरिएंस होता है A B by A plus B का square A plus B plus one. So this is two by thirty six, this is one by eighteen, ठीक है।
अब हम लोग क्या बोल सकते हैं, ये वन बाई एटीन जो है ये छोटा है किससे, than the variance under uniform zero comma one which is one by twelve. With the likelihood being the same, this implies that when B is 1, the variance of the posterior is smaller. ठीक है, and therefore the estimate in part 3 has smaller variability and involves lower uncertainty. ठीक है, बोलो, लाइक्लीहुड हम लोग का सेम है, हम लोग का जो लाइक्लीहुड है, हम लोग का अगर लाइक्लीहुड सेम है तो इसका मतलब क्या है, जब बी वन है, ठीक है ना, तो हम लोग का जो वेरिएंस होगा पोस्टेरियर का वो क्या होगा, छोटा होगा। ठीक है, तो एस्टिमेट जो है हम लोग का पार्ट थ्री में, उसमें क्या होगा, smaller variability and involves lower uncertainty. Bayesian, Bayesian, Bayesian के सम्स चल रहे हैं, आज हम लोग कर रहे हैं फाइव सिक्स सेवन, तो ये सिक्स नंबर था बेजियन। ठीक है, अब नेक्स्ट में आ जाओ। ए एसी चलाओ, एसी बंद मत करो, चौबीस पे एसी चलाओ, बस बस बस, ठीक है। सॉल्व करने का ट्राई करिए इसको, क्वेश्चन नंबर सेवन को मैं टाइम दे रहा हूं पांच मिनट का, सॉल्व करिए, ट्राई करिए।
चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। Question number seven, Explain what is meant by conjugate prior distribution. Let x1, x2, dot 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 xn be independent identically distributed random variables from the Poisson distribution with parameter m, and m follows a priori gamma distribution with probability density function given by fm with AS greater than 0. Show that this prior distribution is conjugate for m. Determine the mean and variance of the posterior distribution of m. Comment on how the prior distribution affects the posterior for large sample sizes of n. ठीक है भाई, तो प्रायर को हम लोग बोलेंगे conjugate prior if posterior distribution is of the same family as the prior. ठीक है, तो posterior को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, F ठीक है, और हम लोग को दे दिया है m to the power xi e to the power minus m by xi factorial s to the power a by gamma a m to the power a minus 1 e to the power minus sm। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पर लाइक्लीहुड किसका बनाया है, पॉइजन का, और प्रायर हम लोग को ये दे दिया, राइट। ठीक है, तो अब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे, तो ये आएगा m to the power a plus n x bar minus 1 e to the power minus s plus n m।
ठीक है, so m given x follows gamma a plus nx bar comma s plus n। तो पोस्टीरियर कैसे आएगा? A plus और पोस्टीरियर का वेरिएंस s plus n का क्या हो जाएगा? Square. Comment on how the prior distribution affects the posterior for large sample sizes n. आप n को जब इंफिनिटी टेंड कराओगे तो क्या होगा, ध्यान देना। आप n को जब इंफिनिटी टेंड कराओगे तो देखो इसको दो पार्ट में कर सकते हैं ना, तो एक्सपेक्टेशन जो है वो आपका टेंड करेगा x बार को। आप अगर n को इंफिनिटी टेंड कराओगे, n x बार है ना, n x बार है, और वेरिएंस जो है, सॉरी यहां पर देखो, आ, यहां पर तो आपका समेशन ऑफ एक्स आई आ रहा है और यहां पर आपका आएगा s plus N, ठीक है। As n tends to infinity, expectation of m given x tends to x bar and variance of m given x tends to x bar by n. For large values of n, the posterior mean and variance are not affected by the prior specified for m through A and S. क्योंकि देखो क्या हो रहा है ना, समझाओ तो, how is this tending to x bar? बोल। अगर हम लोग यहां पर हम लोग को बोला है how the prior distribution affects the posterior for large sample sizes n.
एफ़ एक्स तो आपका एक्स बार चाहिए होगा ना क्या करना है?
तुम्हारा नॉर्मल में क्या होता है, अगर तुम देखेगा नॉर्मल में तुम्हारा वो जो mu comma sigma square, sorry हाँ mu comma sigma square by N का जो कॉन्सेप्ट नहीं है क्या कि तुम्हारा सीएलटी वाले कॉन्सेप्ट्स में, तो वही चीज ये लोग ट्राई कर रहे हैं यहां पर करने का। यहां से तो नहीं आएगा, यहां से नहीं आएगा, यहां से नहीं आएगा, इससे नहीं आएगा। तुम एक काम कर, अगर एन इंफिनिटी टेंड कर रहे हैं ना, ए प्लस समेशन, प्रायर के पैरामीटर्स क्या है पहले वो समझ। प्रायर के पैरामीटर्स क्या है? नहीं नहीं, प्रायर के पैरामीटर्स क्या है? ये जो अपने को जो प्रायर डिस्ट्रीब्यूशन जो दिया है, एफ एम जो अपने को दिया है, तो अपना एस लैम्डा हुआ ना, और ये अपना अल्फा हुआ, राइट। सो ये आ जाएगा A by S and A by S square. How the prior distribution affects the posterior for large sample sizes n. For large sample sizes n ना, तो अगर n बहुत बड़ा हो जाएगा, हाँ ये तो यही तो लिखा है, for large values of n the posterior mean and variance are not affected by the prior,
इसमें
are not affected by the prior specified for m through ANS, क्योंकि ये तो तुम्हारा पोस्टीरियर को इफेक्ट करेगा नहीं, n माने n, n के बेसिस में, माने n अगर बढ़ता है तो ये दोनों आ रहे हैं ना, तो ये तो इफेक्ट नहीं कर रहा है।
हाँ वो इफेक्ट
और ये जो लोग लिखा है expectation of m given x tends to x bar, ये जनरल सेंस में लिखा है।
क्योंकि बाकी ये इफेक्ट नहीं करे तो वो दूसरा
अरे भाई ये जो लिखा है ना एक्स बार, एक्स क्या है पहले ये समझ। X one identically distributed random variables for the Poisson distribution, ठीक है, तो पॉइसन का मीन और वेरिएंस सेम होता है, राइट। तो उस सेंस में लोग लिखा है कि एक्स बार और एक्स बार बाय एन, क्योंकि और तो कोई लॉजिक नहीं है। तेरा यही आता है ना उसमें lambda comma lambda by N, तो वही उसी सेंस में लोग लिखा है और और उसमें कोई लॉजिक नहीं है, क्योंकि यहाँ से तो एनीवे नहीं आएगा, इससे तो एनीवे नहीं आ रहा है। ऑनलाइन में एनी लॉजिक जो कोई दे सकता है चैट बॉक्स में, इससे तो एनीवे नहीं आएगा ना। तुम अगर एक्स बार को, अगर जैसे a plus N x bar है ना, तो summation X I by S plus N, आप एन को इन्फिनिटी टेंड कराओ, ठीक है, तो ये आएगा ए बाय, अलग कर ही नहीं सक, अलग तो हो ही नहीं रहे, एस प्लस एन है तो अलग कहाँ से हो जाएगा, नहीं होगा ये अलग तो, ठीक है। And similarly for this also, ये नॉर्मल वे में लोग लिखे हैं एक्स बार जो है, ठीक है, ठीक है। बट अपना आंसर ये होना चाहिए कि प्रायर से चेंज नहीं होगा, माने with respect to the prior of M that they have given, N का वैल्यूज अगर बढ़ रहा है तो पोस्टीरियर का मीन वेरिएंस पे इफेक्ट नहीं आ रहा है, ठीक है। How the prior distribution effects, तो प्रायर का सैंपल साइज से तो कोई रिलेशन नहीं है ना, इसीलिए इंपैक्ट नहीं आ रहा है, ठीक है। और एक जो लॉजिक हो सकता है, अम,
अगर सबका ए एस को जीरो करने से वही आ रहा है, एक्स एक्स बार आ रहा है और उसमें एक्स बार।
क्या क्या क्या,
नीचे में अगर आप ए मतलब वो जो था ना, ए और एस को जीरो करने से एक्स बार आ रहा है और नीचे में एक्स बार बाय एन आ रहा है।
हम्म, ए और एस को जीरो करने से, तो अगर हम लोग ए को और एस को अगर हम लोग जीरो कर रहे हैं तो क्यों करेगा भाई? देख, बोलने का मतलब ये है, मैं तो को इसका लॉजिक देता हूं क्यों ऐसा बोल रहा, मैं समझ गया। देख ऐसे भी बोल सकते हैं, ये है ना, मैं इसको समझाता हूँ, A plus N x bar by S plus N है ना, देख सॉरी ये है ना, A plus N x bar क्या था नीचे, S plus N है ना।
S plus N.
अब तू इसको कुछ भी मान, जैसे ए को तू मान ट्वेंटी और एस को तू मान थर्टी, ठीक है। तो यहां पर आएगा तेरा twenty plus N x bar by thirty plus N आ रहा है। तो एन जब तेरा मान ले फिफ्टी है, ठीक है, एन फिफ्टी है तो तेरे को रीजनेबल डिफरेंस समझ में आ रहा है। बट अब ऐसा सोच, एन तेरा माने एन तेरा है पांच हजार, ठीक है, एन तेरा है पांच हजार, तो अब एक लॉजिक लगा, ये जो वैल्यू है ना ट्वेंटी बाय फाइव जीरो थ्री जीरो, ये बहुत छोटा हो जाता है, तो this is what tending to zero, तो इसको ये लोग जीरो कर दिया और इधर वाला में एन एन कट जा रहा है, तो तेरा क्या हो रहा है अल्टी, माने दिस इज वेरी स्मॉल ना।
इन्फिनिटी टेंड्स हाँ।
बोलने का मतलब है इसका दो पार्ट्स है, ए बाय, इसके हम लोग ऐसे बोल सकते हैं दो पार्ट्स है, A by S plus N and N x bar है ना बाय एस प्लस एन है।
बाय एस प्लस
So as n increases this part A by S plus N is tending to zero and ये वाला जो पार्ट है,
जैसे एन इंक्रीज करेगी तो एक्स बार में टेंड करेगा।
हाँ मतलब n tends to infinity, तो ये ऊपर नीचे कट रहा है बेसिकली, तो उस वे से ये लोग फिर इसको बोला है, समझा।
हाँ।
और दूसरा में फिर वैसे ही हो रहा है, एक्स बार बाय एन आ रहा है क्योंकि एक एन एक्स्ट्रा आ रहा है। बट अगेन लॉजिक क्या बन रहा है यार, मतलब तुमको तो उसको कोई फाइनाइट वैल्यू लेना पड़ेगा ना, फाइनाइट बात बहुत बड़ा, तो you can assume n not to be infinity but you can assume n to be something ten thousand, twenty thousand और समथिंग लाइक that, तब लॉजिक बन रहा है, ठीक है। आओ इसके बाद ये लोग बोलता है consider now the parameter one by M. हाँ हाँ हाँ, मानवी ने भी वही बोला है, A by S plus N and N x bar by S plus N. हाँ बोल रही है एन को कॉमन भी ले सकते हैं, N x bar by S plus N, तो आप एन कॉमन ले लो, so x bar by
N S
N S plus one है क्या, एस,
ना ना ऐसे नहीं एन को कॉमन ले ले एस बाय एन आता है प्लस वन।
एस बाय एन आएगा, हाँ S by N plus one.
तब तो हाँ तब वो जीरो हो जाएगा फिर।
हम्म, समझ गया, ऐसे भी हो रहा है, ठीक है। So consider now the parameter one by m, identify which one of the following options gives the prior mean for parameter one by m.
So expectation of 1 by m निकालना है अपने को, ठीक है। So this is 0 to infinity F M by M D M. So this is integration 0 to infinity s to the power a m to the power a minus 1 e to the power minus sm by m gamma a dm, ठीक है ना। अब इसको हम लोग को फॉर्म में लाना पड़ेगा। So this is 0 to infinity s to the power a m to the power a minus 2 e to the power minus sm by gamma a dm, ठीक है। अब कॉमन ले लो जबरदस्ती, s by a minus 1. So this is 0 से infinity s to the power a minus 1 m to the power a minus 2 e to the power minus sm by gamma a minus 1 dm. So this is s by a minus 1 into 1. Clear है? और लास्ट में जो अपना आ रहा था, माने ये वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट अपना क्या है? This is basically the PDF of gamma a minus 1 comma s, ठीक है ना। इसके बाद में बोल रहा है identify which one of the following options gives the posterior mean for parameter 1 by m. So expectation of 1 by m given x. So अब क्या हो जाएगा, this is integration 0 से infinity f m given x by m dm. So this is integration 0 से infinity, यहाँ आएगा नहीं, So this is integration zero से इन्फिनिटी। सॉल्विंग स्किल्स तभी आएगा जब तुम प्रैक्टिस करेगा, खाली देखने से नहीं होगा। A plus n x bar m to the power a plus n x bar minus two e to the power minus s plus n into m by gamma a plus n x bar. ठीक है, क्लियर है? अब इसे जबरदस्ती कुछ कॉमन ले रहे हैं। ये वाला स्टेप तुम लोग समझा था, ये वाला जो था। अब गामा ए है तो gamma a is a minus one का फैक्टोरियल, इसको मैंने लिखा है a minus one into a minus two का factorial a minus one into gamma a minus one, क्योंकि gamma a minus one is a minus two का फैक्टोरियल। सिमिलर यही कॉन्सेप्ट हम लोग यहां पर भी लगाएंगे, सिमिलर यही कॉन्सेप्ट हम लोग यहां पर भी लगा सकते हैं। तो इससे जैसे अब हम लोग बाहर ले सकते हैं, तो s plus n by a plus n x bar minus one integration zero से infinity s plus n a plus n x bar minus one by gamma a plus n x bar minus one m to the power a plus n x bar minus two e to the power minus s plus n m dm। ठीक है, so this is equal to s plus n by a plus n x bar minus one into one, क्योंकि ये वाला अगेन गामा का पीडीएफ है। कौन सा gamma? Gamma a plus n x bar minus one comma s plus n. ठीक है, इज इट क्लियर? देख लो भाई, ठीक है ना।
एक और क्वेश्चन इसमें बच रहा है, वो वाला भी अभी आज ही कर लेंगे तो फिर ये वाला पेपर कंप्लीट हो जाएगा। ये लास्ट क्वेश्चन करने से पहले मेरे को एक दो चीज़ तुम लोग को बताना है। जैसे हम लोग अब की बार CS1 में इंस्टीट्यूट का मैट का ऑल क्वेश्चन करा दिए, इसमें अगर किसी को कोई भी डाउट है, IFOA का समझ लो लास्ट 15 इयर्स का पेपर्स जो भी तुम लोग प्रैक्टिस किया है, अगर उसमें किसी को कोई भी डाउट है, ठीक है। उसके बाद में हमने मॉक्स डाले हैं 3, इसमें अगर किसी को भी कोई भी डाउट्स है, ठीक है। मैंने पूरा मैट, पूरा IFOA और 3 मॉक, उसके बाद एक्स असाइनमेंट हो गया, ठीक है ना। इसमें किसी को कोई भी डाउट है? अभी हम लोग क्या कराएंगे, नेक्स्ट वीक से हम लोग आईआई का पेपर्स चालू करेंगे रिवीजन के तौर पे, क्योंकि Classes हमारी रुकेंगे नहीं, आपके एग्जाम के एक दिन पहले तक चलती रहेंगी, ठीक है। तो आईआई का पेपर्स हम लोग रिवीजन के तौर पे कराएंगे एंड मैं एकदम रीसेंट पेपर से चालू करूंगा। टारगेट है जितना पीछे तक जा पाए, ठीक है ना। तो ये सब में किसी को कोई भी डाउट है तो अब नेक्स्ट से जो भी मैं क्लास रखूंगा दोपहर में, सिद्धार्थ सर से भी आप लोग पूछ सकते हैं, पेपर भी का शिवांगी मैम करा देंगी, ठीक है, सिद्धार्थ सर भी करा सकते हैं। बट ये वाला जो है इस वाले पार्ट में आज के बाद, क्योंकि अच्छा पास्ट पेपर्स का ना मेरा यूट्यूब पे एक प्लेलिस्ट है, पास्ट पेपर्स का ना मेरा यूट्यूब पे एक प्लेलिस्ट है, तो वो आज हम लोग कम्युनिटी में डाल देंगे। एक्चुएटर्स का दो कम्युनिटी है, दोनों माने 1 और 2, तो कोई भी कम्युनिटी में आप ज्वाइन कर लीजिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मैंने सितंबर 2023 तक मेरा उसमें कराया हुआ था, इसलिए मैंने 2024 का पेपर करा दिया, तो ये ऐड हो गया, मतलब वो पूरा डन है। उसके पहले तो रिवीजन नोट्स में था ही, ठीक है। तो ये वाला जो है ये सब हम करा चुके हैं, तो इसमें किसी को कोई भी डाउट है तो डाउट क्लास और ये वाला हम लोग उसमें कराएंगे, ठीक है। तो पहले जितना डाउट्स होगा वो ले लेंगे, फिर ये वाला कराएंगे, तो ये है, ठीक है। तो आइए, कुछ भी छोड़ के मत जाना, हम बार बार बोल रहे हैं, ठीक है, छोड़ के मत जाना कुछ भी। आओ क्वेश्चन नंबर 9 में आओ।
A small vehicle repair shop, repair shop 1, has recently merged with another nearby vehicle repair shop, repair shop 2, and the owner wishes to analyze the number of customers that visit each shop. The owner has recorded the following data over the past 30 days. Number of customers, day 1 to dot dot 30, total में 781 customers and 707 customers. Calculate the sample means of the number of daily customers for each repair shop. तो सैंपल मीन बहुत इजी है, तो x1 bar 781 by 30 and x2 bar 707 by 30. तो कितना कितना आएगा? 26.03, 23.57. The owner believes that the number of customers arriving at repair shop 1 and repair shop 2 per day follow separate Poisson distributions with unknown parameters K1 and K2 respectively. Calculate 95% confidence interval for the difference between the parameters K1 and K2. तो ये पॉइसन का हो गया है ना? ना क्या होगा बताओ? पॉइसन में क्या होता है दोनों का डिफरेंस? बोला है ना सेपरेट पॉइसन डिस्ट्रीब्यूशन है, तो पार्ट टू कैसे करेंगे इसका बताओ? पार्ट टू कैसे करेंगे? क्या होता है? Lambda one hat lambda two hat plus minus 95% बोला है ना, तो 1.96 इंटू रूट अंडर क्या हो जाएगा बताओ? Lambda one hat by N one plus, बोलता क्यों नहीं है?
सर लैम्डा टू नहीं बोल
तो बोला क्या तुम एक भी?
हाँ, याद नहीं है।
ऐसे बोलने से होगा, याद नहीं है। ठीक है, lambda two hat by N two. अब इसमें वैल्यूज डाल दो, यहां पर हम लोग क्या कर रहे हैं, we are comparing two Poisson parameters. अब इसमें एक दो चीज लिखना पड़ेगा। हम लोग अज्यूम क्या कर रहे हैं, normal approximation, normal distribution approximation and two data sets are independent. तो हम लोग का यहां से जो कॉन्फिडेंस इंटरवल आएगा, सारा assumptions, confidence interval, hypothesis testing, कोई भी चैप्टर हो, एजम्पशन सारा लिख के आना एग्जाम में। स्टैट्स में एजम्पशन बहुत इंपॉर्टेंट है। हम लोग का यहाँ से जो कॉन्फिडेंस इंटरवल आएगा वो आ रहा है minus zero point zero six comma four point nine eight. फिर हम लोग को बोलता है test at the 5% significance level whether K one and K two are equal. तो कॉन्फिडेंस इंटरवल में जीरो है, कॉन्फिडेंस इंटरवल में अगर जीरो है तो इसका मतलब क्या है, इक्वल है। सो हम लोग क्या बोलेंगे, confidence interval contains zero, therefore it is, therefore there is insufficient evidence at the rate 5% to reject the null hypothesis that null hypothesis क्या है,
K one equal K two.
K1 is equal to K2. इसके बाद में हम लोग को बोल रहा है the, the owner later believes it may instead be more appropriate to consider the recorded data as being paired data. अब paired data बना दिया। Explain why it may be more appropriate to treat the data as paired. The sample standard deviation of the paired differences has been recorded as 6.55. फिर बोलता है टेस्ट करिए पेयर्ड डेटा एंड कमेंट करने बोल रहा है।
अब देखो क्यों ऐसा है कि पेयर्ड डेटा में ज्यादा ये लोग को कॉन्फिडेंस आ रहा है। बोलता है the samples are recorded for each shop on the same day and may not be independent, in which case the data would be paired. बोलता है हर दिन जो है 30 दिन का जो डेटा है बोला सेम डे पे रिकॉर्ड हुआ है, तो उस वजह से इंडिपेंडेंट नहीं भी हो सकता है। This could happen because the shops are nearby, so would attract similar customers. A single customer may visit both shops on the same day for quotes. External factors may also affect both shops customer numbers in the same way, such as the weather, road works or closures limiting to access to the shops. ठीक है, ओके। फिर यही पेयर्ड डेटा का हम लोग को टेस्टिंग करना है। तो पेयर्ड डेटा पे क्या हो रहा है कि दोनों इक्वल नहीं आएगा, ऑब्वियस सब आता है उल्टा आएगा। फिर हम लोग को वो करने बोल रहा है कि आप कमेंट करो, तो कमेंट में क्या होगा, we treated the data as unpaired and failed to reject the hypothesis that K1 and K2 are equal. मतलब वहां पर हम लोग क्या मान के चल रहे थे कि दोनों इक्वल है, बट यहां पर क्या हो रहा है, सफिशिएंट एविडेंस आ रहा है कि ये दोनों इक्वल नहीं है, रिजेक्ट करो। तो जब अभी क्या हो रहा है देखो, दो ठो एनालिसिस में जब इंडिपेंडेंट सैंपल्स मान के कर रहे हैं तो क्या हो रहा है, K1 equals to K2 आ रहा है, और जब पेयर्ड डेटा मान के कर रहे हैं, और जब पेयर्ड डेटा मान के कर रहे हैं तो पेयर्ड डेटा मानने से क्या हो रहा है, K1 is not equal to K2 आ जा रहा है, राइट। सो क्या बोल सकते हैं, if the samples are not truly independent then treating them as much would produce invalid results. However, treating them as paired always produces valid results, although it would make inefficient use of the data. However, the evidence in part 5 was not very strong as the test statistic was only slightly above the critical value. माने बहुत स्ट्रांगली ये रिजेक्ट नहीं कर पा रहा है, रिजेक्ट किया है बट बहुत स्ट्रांगली नहीं किया है। ऐसा नहीं हो रहा है कि आपका क्रिटिकल वैल्यू आ रहा है 5 और आपका जो टेस्ट स्टैटिस्टिक का वैल्यू आ रहा है 50। बहुत बार काई स्क्वायर टेस्टिंग में होता है ना कि क्रिटिकल वैल्यू आ रहा है 4 पॉइंट समथिंग एंड तुम्हारा टेस्ट स्टैटिस्टिक का वैल्यू आ रहा है 50। In both cases we used a normal approximation to the Poisson which would have introduced some error in the testing. Using the exact distributions may have produced different conclusions. वो जो हम लोग जो एग्जैक्ट कॉन्फिडेंस इंटरवल जो यूज करते हैं, एग्जैक्ट कॉन्फिडेंस इंटरवल याद आ रहा है? अगर एक ऑब्जर्वेशन है 1 का तो x is greater than equal to 1 is 0.025, probability x is less than equal to 1 is, याद आ रहा है ये ला जो एग्जैक्ट कॉन्फिडेंस इंटरवल जो हम लोग यूज करते थे। तो बोल रहा है अगर आप ऐसा यूज करोगे तो हो सकता है आपका रिजल्ट बेटर आएगा। तो ये हमने ये पूरा पेपर किया है, इसको आप पूरा सॉल्व कर लीजिएगा एक बार। ये बहुत ईजी क्वेश्चन था। देखो इसी तरीके से पेपर में नंबर उठता है। ये क्वेश्चन स्टार्टिंग में देख के डिफिकल्ट लगेगा बट पूरा कमेंट बेस्ड क्वेश्चन है। इसका सोल्यूशन अगर तुम देखेगा नंबर्स बहुत कम है इसमें, पेयर डेटा वाला टेस्टिंग करना है और दो तो टेस्टिंग करने बोल रहा हूँ, बीस नंबर का क्वेश्चन है। तो यही समझाने का ट्राई कर रहे हैं कि जब से एग्जाम ओपन बुक हुआ है ना, ओपन, ओपन बुक होने का मतलब ही मेरे को जो लगता है, ओपन बुक होने का मतलब ही पचास परसेंट अब ये कमेंटिंग वाला पेपर हो गया। मैंने अब क्या होगा ना, एक्चुअल में आप समझ नहीं पा रहे, प्रैक्टिकल आपको दिखेगा, देख के लगेगा प्रैक्टिकल है, लेकिन प्रैक्टिकल है नहीं। तो अलग-अलग टाइप से ना कमेंटिंग आपसे पूछेगा इसमें, तो कमेंटिंग पूरा पूछता है इसमें, ठीक है ना। सो दैट्स इट, हम लोग मिलेंगे अगले क्लास में जिसमें मैं डाउट्स और आई आई के पेपर्स डिस्कस करूंगा, ठीक है। Thank you all of you.